वेल्कम बैक टू माई यूटीब चैनल आज मैं आपको 2018 का एकोनामिक्स का वेपर देने जा रही हूँ तो प्लीज अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक करें और शेर करें अपने फ्रेंज के साथ और अगर अभी तक आपने मेरा यूटीब चैनल सब्सक्राइब कर दें और मैं आपको डिफ्रेंट सब्जेक्ट के पेपर भी प्रोवाइट करती रहूंगी ठीक है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर दें तो क्वेस्टिन नमबर वन ए फिल इन द ब्लैंक्स इट करेंश फाइमाक्स यू कें टेकर प्लीज टेकर स्नाप्शाट क्वेस्टिन नमबर वन भी मैस्टो कॉलम से इत अल्सों करेंश फाइमाक्स यहां पर टू फॉल्स आ जाते हैं यह भी सिक्स मार्क्स के हैं तो आपको पूरे सिक्स जो है पूरे अटेम्ट करने है ठीक है और इसमें आपको रिजन लिखना ज इसमें आपको six options मिलेंगे next page पे तीन और option ही ठीक है remaining three options question no.2a के अभी 2b है हमारा give reason इसमें भी आपको छे option मिल जाते हैं आपको सरिफ any three give reason करना है ठीक है then question no.3a है distinguish between यहाप पे आपको six options मिलेंगे you have to attempt only three questions okay then 3b this is the short note type of question यहाप आपको two करने attempt ठीक है two short note attempt करने आपको अब question no.4 आता है यहाप भी आपको six options मिल जाएंगे आपको यहाप पर three attempt करना है okay you have to attempt only three out of six then question no.5 this is a disagree or agree type of question you have to first agree or disagree with the statement and then you have to explain the concept okay तो यहाप पर आपको भी six options मिल जाएंगे और आपको only three attempt करने उसमें से question no.6 यह detailed answer होता है और explanatory answer होता है यहाप आपको four options मिल जाएंगे और you have to attempt only two questions two हमेशा micro से आते हैं और two हमेशा macros आते हैं तो आपको micro का attempt करना है तो you can attempt only micro questions और whether macro okay please subscribe my channel अगर आपको वीडियो परसन आए तो please comment करके मुझे ज़रूर बता है और मेरे चानल को भी subscribe जड़ेंगे